कि ये भी हमारा सोभा क्या है बारिश आया तोड़ी देर रुखा और सभा के बाद दुबारा आएगा ऐसा मेरा विश्वास भी है कारण क्या है लोगों को मेट्रों चाहिए और साती साथ वारिश भी चाहिए पारी भी चाहिए मित्रों ये भारस सरकार और महरास्त सरकार हम दोनों मिलके और साथी साथ नागपूर मुलिस्पल कार्पोरेशन और नागपूर इंप्रूमिंट ट्रस्ट हम सब मिलके इस मेट्रो कारिक्रम का आज सुभारम कर रहे मैं वेक्तिकेत रूप में और सरकार के ओर से मैं प्रदेश का मुख्यमंत्री सी पुरिद्विराच सोहान जी का अनुपस्तिती मैं महसूच कर रहा हूँ वो भी रहे तो और भी अच्छा होते थे कारिक्रम कुछ कारण से वो नहीं आ पाया कारण क्या है हम देश प्रदेश और देश दोनों मिलकर काम करना चाहिए आगे बढ़ना चाहिए हमारा नेता प्रधान मंत्री स्वी नरेंद्र भाई मोदी जी ने कहा हम सब को मारदसन किया हम सब लोग एक team India के रूप में काम करना चाहिए team India राजनीती अरग है बगर विकास देश के रिए क्या चाहिए देश के रिए विकास चाहिए विकास चाहिए तेजी से विकास चाहिए हमारा सरकार का मुख्य मुद्दा और अजंडा चुनों में चुनों के बाद अभी भी हमारा मुख्य अजंड ये है विकास और तेजी से विकास और सुष्यासन the main aim and agenda of this government read by Sri Narendra Modi is development, speedy development and also good governance that is the need of the hour keeping politics aside keeping politics aside the state and centre we should all work together for the betterment of the life of the people of India people of Maharashtra that is our motto that is the direction the Honorable Prime Minister has given to all of us and this government read by Sri Narendra Modi we believe in cooperative federalism we may be different parties we may be different regions we may be speaking different languages अलग भाशा अलग वेश फिर भी अपना एक देश ये हमारा दारा है इसलिए मित्रों अज इस कारिक्रम में मैं महारास्त्र का जनता को मुख्य रूप में विदर्बग का जनता को और नागपूर का विशेश रूप में नागपूर का जनता को बदाई देना चाहता हूँ अभिनदन जेना चाहता हूँ यहां मेट्रो राइद का भूवी पूजा कारिक्रम आज हमारा मान यह प्रधान मंतरी का करकमरों से हो रहे है इसके लिए आप सबको सुबकामना है और साथी साथ मैं नागपूर नगरपारिका महानगरपारिका को भी सुबकामना देना चाहता हूँ वो लोग भी इसमें भागिदार है और साथों साथ मैं नागपूर इंप्रूमेंट ट्रस्ट अधिकारियों को उन लोग को भी अभिनदन देना चाहता हूँ कारण क्या है वो लोग भी इसमें सहयोगी है और इसे शुप में मैं मेरा मंतरी मंडर में मेरा साथी मेरे मित्र जिन्होंने बहुत रुची दे के सबसे बात्चित करके इस स्कीम मंजूर करवाने में रुची दिया स्री नितिन गटकरी युकों भी मैं सुबकामना देना चाहता हूँ अभिनदन देना चाहता हूँ मित्रो नागपूर के बाद पूना होगा पूना में भी मेट्रो फुबारम होगा और पूना के बाद मुंबई में भी मेट्रो 3 ये भी निश्चित कार्मे उसका भी हम सुबारम करने के लिए तयार है इस रिए खिसी का मन में ये संका नहीं होना चाहिए नागपूर फुबए कुपन चाहिए नंगर है पूछे का मध्यम है और में इस 2PM बग्ए सद्धित बीक्जा कॉपलाइब उस्टे ji नागपूर जमिदर में भी मिय्त करने कि नागपूर में डिमाल this thing the total expenditure of the scheme is going to be 8680 crores 8,000 680 crore का कर्चा होगा स्कीम के रहे स्कीम अभी जो भूवी पूजन हो रहे इसका पूरा हो जाएगा 2018 तक एक कारिक्रम पूरा होके नागपूर में मेट्रो रहल का व्यवस्ता हो जाएगा उस्विधा आपको मिलेगा इसमें प्रदेश सरकार और केंदर सरकार 50-50% बागीदारी है केंदर सरकार का शेर है 1555 crores महरास्ट सरकार का इक्विटी है 1114 crores और गोवर्मेंट अफ महरास्ट का डेट टैक्स के द्वार 441 crores, Nagapur Improvement Trust 73 crores, Nagapur Municipal Corporation 73 crores, bilateral-multirateral market loan 4521 crores, total project compression cost excluding land acquisition by the state and taxes 7777 crores. This is the backdrop of the scheme and I can assure you the central government will take all the interest and see to it that the SPV special purpose vehicle that is going to be created for facilitating this scheme is set up at the earliest and both the center and the state and the Nagapur Municipal Corporation will all work together and complete this scheme at the earliest and provide this facility to the people of Nagapur. नमस्कार जैहिन जिस तेजी से Nagapur आगे बढ़ रहा है, पूरे विदर्व के आर्थिक प्रवुत्ति का जो केंद्र बढ़ा हुआ है,